जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास दस एनसीईआरटी बुक की चैप्टर 8.2 के सवाल नंबर दूसरा और तीसरा को हल करेंगे। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और आप बहुत ही आसान तरीकों से लगाना सीख जाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर कुल मिलाकर के एक, दो, तीन और चार सवाल है। इन चारों सवालों को मैं केवल पाँच मिनट के अंदर आपको समझाता हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत न आए और आप इस प्रकार के सवालों को हल करना सीख जाएं। दोस्तों, यहाँ पर पहला सवाल है टू टेन तीस अंश plus one plus tan square तीस अंश। दोस्तों, यहाँ पर मोस्ट इम्पोर्टेंट यह है कि आपको टेन तीस अंश का मान पता होना चाहिए। तो इस प्रकार से दो अपने स्थान पे गुणा टेन तीस अंश का मान होता है एक बट्टा करड़ी में थ्री हमने रख लिया और ये वाला बट्टा अपने स्थान पे वन प्लस और यहाँ पे टेन तीस अंश का मान होता है एक बट्टा करड़ी में थ्री स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे। अब दोस्तों, अब क्या करेंगे कि ये वाला दो गुणा करेगा एक में तो दो एक कम दो और बट्टा में तीन अपने स्थान पे और दोस्तों नीचे है बट्टा और यहाँ पर एक अपने स्थान पे। दोस्तों, यहाँ पर स्क्वायर जब कराएंगे तो एक का स्क्वायर एक होगा, यानी कि ये वाला स्क्वायर इन दोनों के लिए है। जब एक का स्क्वायर करेंगे तो एक का स्क्वायर एक हो जाएगा और दोस्तों जब करड़ी में थ्री का स्क्वायर कराएंगे तो केवल तीन होता है, क्योंकि स्क्वायर का मतलब होता है करड़ी में थ्री दो बार गुणा करेगा करड़ी में थ्री से। तो क्या होता है ना कि अगर कोई भी संख्या अगर स्वयं से गुणा करे करड़ी में तो उसका करड़ी खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर केवल तीन हो जाएगा। अब क्या होगा ना कि ऊपर वाला भी सेम टू सेम लिख लेते हैं। यहाँ पर भिन्न के जोड़ की तरह करेंगे, यानी कि तीन एकम तीन, तीन एक चार बट्टे तीन, चार बट्टे तीन। अब दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि बट्टे के बट्टा है, तो क्या करते हैं ना कि ऊपर वाला कुछ भी नहीं करते, ऐसे लिख देते हैं जिसके पहले होता है। और दोस्तों यहाँ पर चिन्ह लगाते हैं गुणा का और नीचे वाले को पलट देंगे, यानी कि चार बट्टे तीन है तो तीन बट्टे चार करेंगे। अब क्या होगा, दो एक कम दो, दो दूनी चार, यानी कितना हो गया, यहाँ पर हो गया एक बट्टा करड़ी में थ्री गुणा ये वाला हो गया तीन बट्टा यहाँ पर दो। अब दोस्तों एक बात तो और है कि जैसे यहाँ पर करड़ी में दो बार तीन गुणा करने से केवल तीन हुआ था, तो यहाँ पर जो तीन है इसको भी आप लोग दो बार लिख सकते हैं, क्योंकि इसी दो बार का गुणा करने से ये वाला तीन आया है। अब दोस्तों एक काम करते हैं कि एक बट्टा तीन अपने स्थान पे इस तीन के बदले दो ठो करड़ी में तीन लिख देते हैं। दोस्तों ये वाला करड़ी में तीन था, तो इस तीन के बदले दो ठो करड़ी में तीन लिखते हैं और ये वाला दो अपने स्थान पे। अब क्या होगा ना कि एक ठो से एक ठो कट जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, ऊपर हो गया करड़ी में थ्री और नीचे हो गया दो, यानी कि इस सवाल का आंसर हो जाएगा करड़ी में थ्री बाई टू। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप इसको कर लेते और अब आप हल करना सीख चुके हैं। अब दोस्तों इसी प्रकार से हल करते हैं सवाल नंबर दूसरा को, यानी कि ये वाला सवाल नंबर पहला था, अब करते हैं दूसरा को। दूसरा सवाल है वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश बट्टा वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश। दोस्तों ये वाला केवल और केवल बीस सेकेंड का सवाल है। यहाँ पर वन अपने स्थान पे टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, स्क्वायर है तो स्क्वायर करेंगे बट्टा वन प्लस टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, स्क्वायर है तो स्क्वायर करेंगे और दोस्तों एक अपने स्थान पे माइनस, जब एक का स्क्वायर करेंगे तो एक का स्क्वायर एक ही होता है बट्टा यहाँ पर वन प्लस एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, यानी दोस्तों यहाँ पर एक में एक घटेगा जीरो हो जाएगा बट्टा दो। अगर आप जीरो में भाग देंगे दो से तो कुल मिलाकर जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से दूसरा का आंसर हो गया जीरो। अब दोस्तों यहाँ पर तीसरा सवाल है, कितना है, टू टेन तीस अंश और बट्टे वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप इस सवाल को कर लेंगे, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम न लेते हुए इस सवाल को नहीं करता हूँ। इस सवाल का हल आप इस वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। सो फ्रेंड्स अब देखते हैं सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट सवाल नंबर तीसरा, जो कि इस वर्ष exam में भी आई थी। और दोस्तों ये वाला exam में चार अंक में आते हैं और अगर आप देख लेते हैं तो आप एकदम आसानी से चार अंक हल करके ला सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सवाल में बोलता है टेन ए प्लस बी बराबर अंडर रूट थ्री और टेन ए माइनस बी बराबर one by under root three, जहाँ जो शून्य है यानी कि जो ए प्लस बी का मान है शून्य से बड़ा है। इसका मतलब ये होता है कि जो ए प्लस बी का मान है शून्य से बड़ा है, शून्य नहीं है। और दोस्तों जो ए प्लस बी है नब्बे अंश से छोटा है, इसका कहने का मतलब ये होता है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पर लिखा है टेन ए प्लस बी बराबर करड़ी में थ्री, इसको हमने लिख लिया। लेकिन दोस्तों एक बात तो और हो सकती है कि यहाँ पर टेन ए प्लस बी बराबर ये वाला जो करड़ी में थ्री है, करड़ी में थ्री टेन साठ अंश का मान होता है। तो एक काम करते हैं, करड़ी में थ्री के स्थान पे टेन साठ अंश रख देता हूँ, क्योंकि टेन साठ अंश का मान भी इतना ही होता है, तो इसके स्थान पे इसको रख सकते हैं। अब दोस्तों जब ऐसा हो जाता है तो क्या होता है ना कि यहाँ पे टेन टेन से ख़त्म हो जाती है और यहाँ पे ए प्लस बी बराबर साठ अंश लिख सकते हैं। इसको मानेंगे समीकरण एक। अब दोस्तों इसी प्रकार से दूसरा है टेन ए माइनस बी बराबर वन बाई करड़ी में थ्री। अब दोस्तों एक काम और कर सकते हैं कि इसको लिख सकते हैं टेन ए माइनस बी बराबर वन बाई अंडर थ्री, ये होता है टेन तीस अंश का मान। तो एक काम कर सकते हैं कि इसके स्थान पर टेन तीस अंश रख सकते हैं। अब एक काम क्या होगा कि टेन टेन से ख़त्म हो जाएगा, ए माइनस बी का मान हो जाएगा तीस अंश, इसको मानते हैं समीकरण दो। अब दोस्तों समीकरण एक और दो को हल कर देंगे, जो ए और बी का मान आएगा वही हम लोग का आंसर हो जाएगा। चलिए करके देखते हैं। यहाँ पर समीकरण एक है ए प्लस बी बराबर साठ। दोस्तों यह है समीकरण एक, यहाँ पे माइनस प्लस पहले से ही है तो आप लिखेंगे जोड़ने पर, क्योंकि आपको पता है कि जब चिन्ह अल्टरनेटिव होती है तो वहाँ पे जोड़ते हैं, तो यहाँ पे माइनस प्लस कट जाएगा, ए और ए हो जाएगा टू ए बराबर साठ और तीस हो जाएगा नब्बे, यानी कि ए बराबर हो जाएगा नब्बे बट्टा दो, यानी कितना हो जाएगा पैंतालीस अंश, यानी कि जो ए का मान है कितना हो जाएगा पैंतालीस अंश। अब दोस्तों आपको जैसे ही ए का मान निकल जाता है तो क्या करते हैं ना कि आप लिखते हैं कि ए का मान, ए का मान समीकरण, समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर आप एक दो किसी में रख सकते हैं। आप ये देखिएगा किसमें रखें, सिंपल पड़े, जिसमें आपको सिंपल लगे उसमें रख दीजिएगा। तो यहाँ पे समीकरण एक है ए प्लस बी बराबर साठ अंश, और दोस्तों यहाँ पर ए का मान मिल चुका है पैंतालीस अंश, तो हमने यहाँ पे एक स्थान पे पैंतालीस अंश रख दिया, प्लस बी अपने स्थान पे बराबर साठ। अब दोस्तों हो जाएगा बी बराबर साठ, ये वाला है प्लस में, अगर इस पैंतालीस को लेंगे इधर तो हो जाएगा माइनस में, यानी कितना हो जाएगा बी बराबर साठ में घटेगा पैंतालीस तो पंद्रह अंश। इस प्रकार से यहाँ पर बी का मान हो गया पंद्रह अंश और ए का मान हो गया पैंतालीस अंश। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सवाल एकदम आसान तरीका से समझ में आई है। अगर समझ आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको क्लास दस की सभी सवाल आगे भी मिलती रहे। सो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।